हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Kirti the Indo Canadian explorer. आज मैं बात करने लगा हूँ कुछ ऐसे चैलेंजेस की जो लगभग हर न्यू कमर को और international student को Canada में फेस करने पड़ते हैं जब वो नए आते हैं। सो, मई महीना है, मई महीने में कुछ international students भी आते हैं और चैलेंज नंबर वन जो होता है वो language बैरियर, क्योंकि Canada की दो प्राइम भाषाएं हैं, एक है इंग्लिश और एक है फ्रेंच। सो, कई लोग इस बारे में इतने ज़्यादा फेमिलियर नहीं होते दोनों लैंग्वेजेस के लिए कि इंग्लिश फ्लुएंटली बोलते हों, लिखते हों या फ्रेंच के बारे में, उनको कहीं ना कहीं हेल्प की ज़रूरत होती है। इसका हल भी गवर्नमेंट ने काफ़ी हद तक दे रखा है कि लिंक क्लासेस होती हैं एल आई एन सी, और उससे आप अपनी इंग्लिश इंप्रूव करने के लिए क्लासेस ले सकते हो, असेसमेंट करा सकते हो कुछ हद तक। सेकंड चैलेंज है हेल्थ केयर का। India में हेल्थ केयर बड़ी ईजी है कि अगर आपने अपना कोई ब्लड टेस्ट कराना है, कोई एक्सरे कराना है, तो आप सीधा अपना एक्सरे और ब्लड टेस्ट कराते हो और उसका डॉक्टर के पास चले जाते हो। Canada में सिस्टम्स थोड़े अलग हैं कि आपको अगर अपना ब्लड टेस्ट कराना है या एक्सरे कराना है तो उसके लिए आपको अपॉइंटमेंट्स बनानी पड़ती हैं। वो अपॉइंटमेंट्स कई बार ऑनलाइन होती हैं या कई बार फ़ोन पे बनती हैं, और उसके अलावा वेटिंग टाइम अलग होता है और कई बार आपको डॉक्टर का रेफरल नोटिस भी चाहिए होता है कि आप उनको जाके दे सको। थर्ड चैलेंज है weather का। जैसे India में एक बार गर्मी शुरू होती है तो वो गर्मी ही रहती है, और जिस तरह से सर्दी शुरू होती है तो वो लगभग सर्दी का सीज़न ही रहता है। यहाँ पर अब कहने को गर्मी शुरुआत हो रही थी या हल्के से स्प्रिंग की शुरुआत हो रही थी, अभी फिर हफ्ता पहले बर्फ़ पड़ के हटी है और अब दोबारा से आप देख रहे हो मौसम जो है बादलों जैसा है। एंड इसकी वजह से आपको अपने सर्दी के कपड़े भी कुछ हद तक बाहर रखने पड़ते हैं, छतरियाँ भी बाहर रखनी पड़ती हैं। फोर्थ चैलेंज है अफोर्डेबल हाउसिंग का। अफोर्डेबल हाउसिंग का मतलब ये है कि आपको एक जायज़ से किराए के ऊपर, चाहे वो बेसमेंट लेनी है चाहे वो अपार्टमेंट लेना है, तो उसको ढूंढना थोड़ा सा आजकल चैलेंजिंग हो जाता है क्योंकि बहुत कम आपको वैकेंसी मिलती है। यहाँ पे वैकेंसी बोलते हैं कि वैकेंसी मिलती है जिसमें कि आपके लिए अवेलेबल है कोई जगह किराए के लिए। तो बेटर ये है कि आप India से अपनी सर्च करके आएँ, अपनी बुकिंग करके आएँ अगर हो सकती है। अदरवाइज़ जब स्टूडेंट्स आते हैं वो कई बार इसीलिए ग्रुप्स में रहते हैं क्योंकि अगर एक को नहीं मिल रहा है या दो लोगों को नहीं मिल रहा है तो वो किसी न किसी के साथ में रूम या अपार्टमेंट शेयर करना शुरू कर देते हैं। अफोर्डेबल हाउसिंग में एक और चीज़ है कि अगर आप मंदिर गुरुद्वारों में जाके देखेंगे तो वहाँ पे कई बार लोगों ने एडवर्टाइजमेंट्स लगाई होती हैं।
ये इंफॉर्मेशन बोर्ड होता है, मंदिरों में लगा होता है, गुरुद्वारों में भी होता है। यहाँ पे अपने इंडियन बिजनेसेस और कोई ट्यूशन सर्विसेज, कोई किराए का मकान अवेलेबल है, कोई बिजनेस है, उनके लिए इंफॉर्मेशन यहाँ लगी होती है।
या ऑनलाइन आप ढूंढ सकते हो या किसी रेफरेंस के थ्रू अगर आपको कोई जगह किराए पे मिलती है तो वो भी एक अफोर्डेबल हाउसिंग का सोल्यूशन बन जाता है। अब जब नया आदमी आता है उसके पास में इमीडिएटली तो कार नहीं होती है, और इसी वजह से जब हाउसिंग आदमी अपनी ढूंढे तो कम से कम बस स्टॉप के पास देखे ताकि एटलीस्ट उसको ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस तो मिले। अब ट्रांसपोर्टेशन सर्विस की मैंने बात की तो एक और चैलेंज है ट्रांसपोर्टेशन का।
जैसे India में हर जगह बसेस चलती हैं या weather एक बड़ा नॉर्मल सा रहता है, यहाँ पे Canada में weather बड़ी क्विकली चेंज होता है या ठंड हमारी बहुत ज़्यादा हार्श होती है, कड़ाके की ठंड होती है और इस वजह से आपको ट्रांसपोर्टेशन के लिए कम से कम कार लेनी पड़ती है या बस या ट्रेन लेनी पड़ती है। सो ये एक अलग चैलेंज है। नेक्स्ट चैलेंज है कल्चर शॉक। यहाँ पे जब आदमी आता है नया नया तो यहाँ पे म्यूज़िक अलग तरह का है, खाना अलग तरह का होता है, आदमी यूज़ टू नहीं होता जब India से आता है। और कई बार कई ऐसे लोग आते हैं जिनकी चॉइसेस होती हैं कि हमने वेजिटेरियन ही खाना खाना है, जबकि यहाँ पे नॉन वेजिटेरियन खाना जो है वो ज़्यादा चलता होता है Canada में। सो एक ये चैलेंज भी है। इसका हल यही है भाई, कुकिंग सीख के आओ, अपनी अपनी पसंद का खाना बनाओ, खुद खाओ और एंजॉय करो। लेकिन इसका हल भी ये है कि यहाँ पे बहुत सारे तरह के खाने अवेलेबल होते हैं, चाहे आप आदमी खुद सब्जियाँ वगैरह ख़रीद के ख़ुद बना ले, अदरवाइज़ अब यहाँ पे टिफ़िन सर्विस भी बड़ी कॉमन है, तो ये मसला भी हल हो ही जाता है। क्योंकि हम सारे अलग अलग कल्चर से आते हैं और हर एक के कल्चर में आ, मतलब हंसना खेलना अलग तरह का होता है या मजाकबाजी कुछ अलग तरह की होती है, तो कई बार आदमी समझ ही नहीं पाता कि भी आदमी की कौन सी बात किसको अच्छी लगेगी या कौन सी बुरी लग सकती है। सो इस वजह से कई बार ना थोड़ी हेजिटेशन होती है और नेटवर्किंग भी नहीं हो पाती लोगों की इंटरकल्चरल, ताकि पता ही नहीं होता कि भाई कौन सी बात किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे। इसका हल ये है, Canada में आने से पहले कुछ यूट्यूब वीडियोस देखो और जितनी आप जानकारी हासिल कर सकते हो Canada के बारे में, कल्चर के बारे में, फूड के बारे में, थोड़ी इन्फॉर्मेशन और रिसर्च करके आएँ, ताकि एटलीस्ट आप जब नेटवर्किंग करो आपको पता हो कि कौन सी चीज़ें यहाँ पे हैप्पीली एक्सेप्ट होती हैं और कौन सी चीज़ें बुरी मानी जाती हैं। नेक्स्ट चैलेंज है एम्प्लॉयमेंट का या जॉब सर्च का। हर आदमी ऑनलाइन अप्लाई करता है, लेकिन जब ऑनलाइन एप्लीकेशन ही पचास सौ होंगी तो कैसे आदमी अपनी स्किल्स प्रूव कर पाएगा या इंटरव्यू तक जा पाएगा। सो, आजकल यहाँ पे रेफरेंस सिस्टम जो है वो काफ़ी पॉपुलर है। सो, इस तरह से जॉब आपको अच्छी या सस्टेनेबल मिल सकती है। एक यहाँ पे चैलेंज और होता है आइसोलेशन, अकेलापन, क्योंकि यहाँ पे सबकी लगभग शिफ्ट वाली jobs होती हैं, कोई आठ से पाँच कर रहा है, कोई नौ से छः कर रहा है, तो मुलाकातें कम होती हैं या वीकेंड्स पे ही होती हैं और इसी वजह से आदमी ना कई बार अकेला फील करता है। इस चैलेंज का हल यही है, अपने आप को बिज़ी रखो, कुछ नई स्किल लर्न करो, लोगों से मिलो, नेटवर्किंग करो, ताकि आपको अकेलापन फील ना हो। एक चैलेंज और यहाँ पे होता है, वो उनके लिए है ज़्यादातर जो फैमिली वाले लोग हैं, चाइल्ड केयर का, कि भी India में तो होता है कि अपने दादी के पास, नानी के पास, मामा के पास या चाचा के पास, किसी के पास अपने बच्चे छोड़ दिए अगर आप कुछ घंटों के लिए या कुछ दिनों के लिए जा रहे हो। लेकिन Canada में आप बच्चा इस तरह से नहीं छोड़ सकते, तो आपको चाइल्ड केयर सर्विसेज चाहिए होती हैं और उसके लिए आपको डे केयर वगैरह ढूंढनी पड़ती है। ये एक चैलेंज है और उसका सोल्यूशन सिर्फ डे केयर्स ही होती हैं।
आजकल के आने वाले न्यू कमर्स लकी हैं कि अल्बर्टा जैसी जगह में डे केयर्स फिर भी अफोर्डेबल हैं और गवर्नमेंट की ओर से ग्रांट्स भी मिलती हैं ताकि आपको बहुत सस्ता पड़ता है डे केयर। एक और चैलेंज है टैक्सेस का, क्योंकि हम बाहर से आते हैं, हमें इस कंट्री के बारे में इतना पता नहीं होता, बैंकिंग का, अकाउंटिंग का, तो यहाँ पे टैक्स भरना मैंडेटोरी है और अगर आप नहीं भरते हो टाइम पे तो आपको सीआरए का नोटिस भी आ सकता है। इसलिए जितना जल्दी आप आके यहाँ पे अकाउंटिंग सीखें, अपने टैक्सेस का सीखें और टाइम पे ज़रूर टैक्स फाइल करो। इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है सिवाय टाइम पे टैक्स फाइल करने के अलावा। अगर आपकी यहाँ पे इनकम नहीं भी है तब भी आपको टैक्स फाइल ज़रूर करना पड़ता है। आई होप मैंने जो चैलेंजेस गिनाए हैं उनसे आपको थोड़ी हेल्प मिलेगी अगर आप यहाँ आ रहे हो, और उसका सोल्यूशन भी आप अपनी ओर से प्रिपेयर करके आओगे। उसके अलावा ये वीडियो को ज़रूर शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, ताकि ये अच्छी इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँचे। फिर मिलेंगे किसी अच्छे टॉपिक पे, तब तक के लिए बाय बाय।